हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में icar technician result के बारे में बात करने वाले हैं कि icar technician का रिजल्ट कब तक दिया जाएगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि icar technician का एग्जाम 5 मार्च को समाप्त हुए थे और आज 5 मई हो चुका है, यानी कि एग्जाम समाप्त हुए दो महीने का समय हो चुका है, लेकिन अभी तक रिजल्ट नहीं दिया गया है। तो इस वीडियो में आप लोगों को रिजल्ट से जुड़ा कुछ अपडेट देने वाले हैं, जिससे जानने वाले हैं कि icar technician का रिजल्ट कब तक दिया जाएगा और रिजल्ट जारी होने के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाले हैं। तो इस वीडियो में आप लोगों को इसके बारे में भी जानकारी देने वाले हैं कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कितने कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि icar technician के रिजल्ट जारी होने के बाद जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाले हैं उसके लिए कितने कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, यानी कि कितने कैंडिडेट का सिलेक्शन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए किया जाएगा। तो icar technician भर्ती से पहले जो और भी भर्ती आईसीआर के द्वारा निकाली गई थी, अगर उनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के अनुसार देखें तो icar technician के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए मैक्सिमम वैकेंसी के दो गुना कैंडिडेट को बुलाया जा सकता है। icar technician के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए लगभग वैकेंसी के दो गुना कैंडिडेट को, यानी कि लगभग तेरह सौ के आसपास कैंडिडेट को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जा सकता है। तो तेरह सौ के आसपास कैंडिडेट का सिलेक्शन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए किया जा सकता है। अगर बात करें icar technician का रिजल्ट कब तक आ सकता है, तो icar technician के रिजल्ट के रिलेटेड रोज़ आप लोगों को यूट्यूब पर ऐसे कई वीडियो देखने को मिल जाएंगे जिसमें बताया जाता है कि icar technician का रिजल्ट आ जाएगा, कल आएगा, लेकिन अभी तक icar technician का रिजल्ट जारी नहीं किया गया है। और मैंने आप लोगों को इससे पहले वाले वीडियो में बताया था कि icar technician result के लिए आप लोगों को कम से कम तीन महीने का इंतजार करना पड़ सकता है, क्योंकि icar technician के एग्जाम लेने से पहले आईसीआर के द्वारा जो भी और एग्जाम लिए गए हैं उनके रिजल्ट जारी करने में कम से कम तीन महीने का समय लिया गया है। इसलिए icar technician के रिजल्ट के लिए भी आप लोगों को कम से कम तीन महीने का इंतजार करना पड़ सकता है। अगर डेट की बात करें, यानी कि किस डेट तक icar technician का रिजल्ट आ सकता है, तो icar technician का रिजल्ट आप लोगों को बीस मई से लेकर दस जून के बीच देखने को मिल सकता है। बीस मई से लेकर दस जून के बीच आप लोगों को icar technician का रिजल्ट देखने को मिल सकता है। इससे पहले रिजल्ट आने का बहुत ही कम चांस है, अगर आ जाए तो अच्छी बात है, लेकिन बीस मई से लेकर दस जून के बीच आप लोगों को icar technician का रिजल्ट देखने को मिल सकता है। ज़्यादा चांस है, यानी कि नब्बे प्रतिशत चांस है कि icar technician का रिजल्ट 20 मई से लेकर 10 जून के बीच ही आ सकता है। इसलिए 20 मई से लेकर 10 जून के बीच ही आप लोगों को icar technician का रिजल्ट देखने को मिल सकता है। तो icar technician के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए लगभग 1300 के आसपास कैंडिडेट को बुलाया जा सकता है। वहीं icar technician का रिजल्ट 20 मई से लेकर 10 जून के बीच आ सकता है। तो icar technician result के रिलेटेड जैसे ही कोई और लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आप लोगों को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोग का धन्यवाद।